Hello guys, once again welcome to my channel the study target. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे percentage के पार्ट नंबर टू की, टाइप टू की। इसमें हम लोग देखेंगे किसी पदार्थ के मूल्य में अगर एक्स परसेंट की वृद्धि हो जाती है या कमी हो जाती है तो उसका, उस पदार्थ की जो अपना खर्च होता है ना, उसमें कमी या वृद्धि करें, आ, कमी करें या वृद्धि करें जिससे हमारी जो खपत होने वाली थी उसमें कोई परिवर्तन ना आए। जैसे मान लीजिए हमने सौ रुपये का कोई चीज़ खरीदा, अगर उसकी, उसका दाम बढ़ गया या उसका दाम कम हो गया तो हम अपना खपत भी उसी हिसाब से, भाई दाम बढ़ गया तो खपत को कम करें, या खपत बढ़ गया तो आ, दाम कम हो गया तो खपत को ज़्यादा कर लें, मतलब कोई प्रभाव ना पड़े। सौ रुपये का खरीदा था तो सौ रुपये का ही खर्च करें, चाहे क्वांटिटी को कम करें चाहे क्वांटिटी को बढ़ा के खर्च करें। तो इस तरह के क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे। इससे पहले वाले पार्ट में मैंने आपको जनरल क्वेश्चंस बताए हुए थे पाँच, तो टाइप टू है। इसके बाद और भी वीडियोज आती रहेंगी, आप लोग वन बाई वन करके प्रिपरेशन करें तो आप लोग कोई भी एग्जाम निकाल सकते हैं। तो ये सारे क्वेश्चंस सारे एग्जाम से ही लिए हुए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। तो चलिए ठीक है, स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है, आप लोग वीडियो अगर पसंद आया करे तो आप लोग इसको लाइक कर दिया करिए और अपने और फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करिए। चैनल पे जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए ठीक है, स्टार्ट करते हैं। और एक इंपॉर्टेंट बात, जो लोग अभी तक मेरे ग्रुप के साथ, whatsapp group के साथ ज्वाइन नहीं है वो लोग ज्वाइन हो जाएं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए ठीक है, देखते हैं इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करते हैं। पहले इसका तरीका समझ लेते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि चीनी के मूल्य में बीस परसेंट की वृद्धि होती है, चीनी की खपत में कितने परसेंट कमी की जाए ताकि उस पर होने वाला खर्चा पहले ही जितना रहे। आप एक चीज़ समझिए कि चीनी मान लीजिए हमेशा हंड्रेड मान के चला करिए, क्योंकि percentage पढ़ रहे हैं और percentage अपने आप में हंड्रेड होता है, ठीक है। तो मान लिया कि हंड्रेड रुपये का चीनी हम लोग खरीदते थे, ठीक है, बट क्या हुआ, इसका जो दाम है वो बढ़ गया कितना, ट्वेंटी परसेंट। तो हंड्रेड का दस परसेंट दस होगा, क्योंकि एक जीरो हटा देते हैं, ट्वेंटी परसेंट कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। तो प्लस ट्वेंटी करेंगे तो एक सौ बीस हो गया। बट ये कह रहा है कि जो खपत करने वाले हैं उसमें कोई प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए। मतलब पहले क्या होता था, जब दाम नहीं बढ़ा था तो सौ रुपये का खरीदते थे और सौ रुपये की चीनी को खर्च कर लेते थे, ये कहना चाह रहा है। तो अभी भी सौ रुपये का खरीदे हैं ना, तो खपत हमारा सौ रुपये ही होना चाहिए, ठीक है। अब बस ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, अब देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले एक बात और समझिए कि अगर मान लीजिए कोई भी चीज़ अगर सौ रुपये की है, है ना, और एक सौ बीस रुपये में अगर उसको आप बेच रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ से यहाँ जाने पे क्या हुआ, वृद्धि हुई, तो इसको बोलते हैं प्रतिशत वृद्धि। प्रतिशत वृद्धि कैसे निकालेंगे, यहाँ से यहाँ जाने पे बीस की वृद्धि हुई तो बीस अपॉन में इनिशियल वैल्यू जहाँ से आप चले हैं उस वाली वैल्यू को लिया जाता है इंटू हंड्रेड, अपॉन में उसको लेंगे इंटू हंड्रेड परसेंट, तो आपका आंसर आ जाएगा ट्वेंटी परसेंट की वृद्धि हुई। बट अगर मान लीजिए कि सौ रुपये इधर है और इधर एक सौ बीस है, तो अगर आपसे कमी पूछे तो देखिए सबसे पहले देखिए कमी इधर से इधर आने पे होगा, ठीक है। तो जहाँ से आप चले थे वो वैल्यू तो नीचे आएगी, और यहाँ से यहाँ आने पे कितने कमी हो गई, ट्वेंटी की, तो ट्वेंटी ऊपर हो जाएगा इंटू हंड्रेड परसेंट, तो इक्वल टू जो भी आंसर आएगा वो आपका आंसर होगा। तो इसको बोलते हैं प्रतिशत कमी। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा कि जहाँ से चलते हैं वैल्यू नीचे आ जाती है। इसको मैंने ब्रीफ में डिस्क्राइब किया हुआ है एक वीडियो में, मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उसको अच्छे से समझ लीजिए।
तो यहाँ पे देखिए अब क्या हुआ कि सौ रुपये का खरीदते थे तो अब सौ रुपये ही तो खर्च कर रहे हैं, तो मतलब कितना खर्च में कितना कमी करना पड़ा, तो खर्च तो हमारा यहाँ पे है, है ना, और प्राइस हमारी यहाँ पे है, तो अब कमी कितनी करनी पड़ रही खर्च में ये देखें तो यहाँ से यहाँ जाने पे कमी हो रही है। तो इनिशियल वैल्यू तो आपकी 120 है क्योंकि यहाँ से हम लोग चले हैं, तो 120 तो डिवाइड में आ जाएगा, और यहाँ से आने पे कितनी कमी हुई 20 की, क्योंकि 120 से क्या हो गया 100 हो गया, तो यहाँ पे आ जाएगा 20 इंटू हंड्रेड परसेंट। बस इसको आप सॉल्व कर लीजिए तो देखिए क्या आ जाएगा, 20 से कट जाएगा छः बार में, ये हो जाएगा हंड्रेड अपॉन सिक्स, यानी दो से काटेंगे तो पचास बटे तीन, और पचास बटे तीन कितना होता है सोलह सही दो बटे तीन परसेंट। तो आपका ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। इसमें देखिए कह रहा है वेतन में कितने परसेंट की कटौती की जाए कि वह वेतन में की गई बीस परसेंट की वृद्धि को समाप्त कर दे। मतलब क्या था कि पहले सौ रुपये कमाता था, बीस परसेंट की वृद्धि हो गई तो एक सौ बीस कमाने लगा, सॉरी एक हाँ बीस की वृद्धि हुई यानी प्लस ट्वेंटी जोड़ देंगे तो एक सौ बीस कमाने लगा। तो मतलब वेतन में कितने कर, अब जैसे जो वेतन हमारा एक सौ बीस है, अब कितने की कटौती कर दें कि वो पहले जितना हो जाए, तो पहले जितना होने के लिए इसको हंड्रेड होना पड़ेगा, है ना, क्योंकि पहले तो हंड्रेड ही कमाता था। तो कितने की कटौती क्यों की गई, तो इनिशियल वैल्यू तो आपकी अभी भी कितनी है 120 ही है, यहाँ से यहाँ आने में 20 की कटौती हो गई और इंटू हंड्रेड परसेंट। जैसे ही आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, अभी मैंने सॉल्व किया था सोलह सही दो बटे तीन परसेंट, यानी ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। इसमें कह रहा है देखिए प्याज की कीमत में पचास परसेंट की वृद्धि हो गई, प्याज पर उतना ही व्यय रखने के लिए उपभोग में कितने प्रतिशत की कमी होगी, सेम टू सेम वही क्वेश्चन है। तो मान लीजिए पहले प्याज सौ रुपये में मिलता था, अब कितने मिलने लगा एक सौ पचास में, तो पहले ही जितना ही उसको व्यय रखना है यानी सौ रुपये ही रखना है, तो कितने की कमी करनी पड़ेगी, तो यहाँ से यहाँ जाने पे आपको कितने की कमी करनी पड़ी, इनिशियल वैल्यू आपकी डेढ़ सौ हो गई तो डेढ़ सौ नीचे, कमी कितने करनी पड़ी, पचास की कमी करनी पड़ी, तो पचास आपका ऊपर आ जाएगा मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, और जैसे इसको सॉल्व करेंगे पचास से कम पचास, तीन बार में कट गया hundred upon three, hundred upon three कितना आएगा तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट, यानी ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन। नए बजट में मिट्टी के तेल का मूल्य पच्चीस परसेंट बढ़ गया, कोई व्यक्ति मिट्टी के तेल की खपत में कितने परसेंट की कमी करे कि उसका व्यय न बढ़े। सेम टू सेम वही क्वेश्चन है, सौ रुपये व्यय करता था, पच्चीस परसेंट बढ़ गया यानी पच्चीस रुपये बढ़ गए तो एक सौ पच्चीस हो गया। कह रहा है पहले ही जितना रखना है उसको यानी सौ रुपये ही रखना है, तो यहाँ से यहाँ आने पे एक सौ पच्चीस से आप चले तो नीचे, यहाँ से आने पे पच्चीस की कमी हुई है तो पच्चीस ऊपर आ जाएगा और इंटू हंड्रेड परसेंट। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो देखिए पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, पाँच से कट गया कितनी बार में, बीस बार में, तो आपका ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आई होप वीडियो अगर पसंद आ रही तो आप लोग इसको लाइक जरूर कर दीजिए और फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करिए और मेरे साथ बने रहिए लास्ट तक। पूरी मैथ इसी तरह से पढ़ाऊंगा, पढ़ के आंसर देंगे पढ़ के, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। जो मैं लिख रहा हूँ ये लिखने की जरूरत नहीं। यदि किसी वस्तु पर सरकारी शुल्क की दर में चालीस परसेंट की क्या हो गई, कम कर दी जाए तो उस वस्तु की खपत में कितने परसेंट की वृद्धि करनी होगी ताकि उससे होने वाली आय अपरिवर्तित रहे। सेम टू सेम वही क्वेश्चन है। कोई वस्तु थी सौ रुपए की, चालीस परसेंट की कमी हो गई मतलब माइनस चालीस हो गया तो कितना हो गया सिक्सटी। अभी भी कह रहा है कि अपरिवर्तित रहे आय, तो ये मतलब हंड्रेड ही रहे, ठीक है। तो अब उस कंडीशन में देखिए यहाँ से यहाँ आने पे क्या होगा, वृद्धि होगा। तो इसीलिए क्वेश्चन में भी पूछा है कितने प्रतिशत की वृद्धि करनी होगी, तो ऑटोमेटिक ये दिख जाएगा कि वृद्धि हो रहा है, क्योंकि साठ से क्या हो रहा है, सौ हो रहा है। तो कितने की वृद्धि हो रही है, चालीस की। तो चालीस इनिशियल वैल्यू कितनी है, सिक्सटी इंटू हंड्रेड परसेंट। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, इनिशियल वैल्यू लेते हैं, जहाँ से चलते हैं वहीं वैल्यू लेते हैं, ध्यान दीजिएगा। तो बीस से काट दीजिए, बीस दूना साठ, बीस तिया बीस तिया साठ, बीस दूना चालीस, ठीक है, दो सौ बटे तीन, दो सौ बटे तीन आपका कितना बता रहा है, छाछठ सही दो बटे तीन। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपका ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से मैंने आपको इसमें भी पांच क्वेश्चन करा दिए, टोटल दस क्वेश्चन हो गए हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग देखेंगे कि भिन्नों पे आधारित प्रश्न कैसे होते हैं और कैसे सॉल्व किए जाते हैं। तो आप लोग मेरे साथ बने रहिए, क्योंकि नोटिफिकेशन आपको तभी मिलेगी आप जब आप प्रेस करेंगे सब्सक्राइब बटन को और बेल आइकन को, और आगे वाली आने वाली वीडियो आपको मिलती रहेगी। आपकी कोई भी एग्जाम हो सब ब्रेक हो जाएंगे, मैथ्स में आपको सोचने की जरूरत नहीं है अगर आप मेरे चैनल पे विजिट कर चुके हैं तो। तो चलिए ठीक है, वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। Okay, thanks for watching.